सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास iphone है और आपके iphone में आपको ऐप्स डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है, आपकी ऐप्स को आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं अपने iphone के अंदर, तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। यहाँ पर चार से पाँच मैं सॉल्यूशन बताऊंगा, उनका अप्लाई करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर अपने अकाउंट पर सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पर आपको नीचे साइन आउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ से अपने अकाउंट को साइन आउट कर लीजिए। यहाँ पर क्लिक करिए और साइन आउट कर लीजिए। यहाँ पर पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डालकर आप साइन आउट कर सकते हैं और साइन आउट करने के बाद फिर से आप लॉगिन कर सकते हैं। ये काम आपको कर लेना होगा। देन उसके बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, यहाँ पर आपको स्क्रीन टाइम देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। स्क्रीन टाइम देखना, उसके बाद यहाँ पर आपको कंटेंट एंड प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शन देखने को मिल रहा है, इस पर सेलेक्ट करिए। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अलाउ ऐप, यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा जितनी भी आपकी यहाँ पर सेटिंग्स होंगी सभी अनेबल्स होनी चाहिए, जितनी भी होंगी सभी को अनेबल कर देना है, ऑन कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब यहाँ से बैक आने के बाद नीचे आपको कंटेंट कंटेंट रेस्ट्रिक्शन देखने को मिल रहा है, इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है और सेटिंग को अनेबल करना होगा। कुछ इस तरह से आपके सामने सारी सेटिंग्स देखने को मिल रही हैं। आपको यहाँ पर आ, सभी को अलाउ ऑलवेज कर देना है। कुछ इस तरह से देख लीजिए ये सेटिंग्स मेरी, ध्यान से देख लीजिए। ये settings same as it is होनी चाहिए आपकी। टीवी शोज़, ऐप्स वगैरह हैं, जैसे ऐप्स अपनी डाउनलोड नहीं हो रही हैं तो डायरेक्टली ऐप्स पर आ जाना है आपको। ऐप्स में आने के बाद यहाँ पर आपको मेन क्या करना है, अलाउ ऑल देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर अलाउ ऑल को सिलेक्ट कर लेना है। डोंट अलाउ होगा या फोर प्लस नाइन प्लस या ट्वेल्व प्लस सेवेंटी प्लस है तो इसको यहाँ पर अलाउ कर दीजिए, देन बैक आ जाइए। ये सेटिंग आपको कर देनी होगी। देन उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाइए, यहाँ से बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपको अपना app store जाना है। यहाँ से app store देखने को मिल रहा है, यहाँ से सिलेक्ट करिए। app store सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऐप डाउनलोड्स हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह से, इसको आपको अनेबल कर देना है। देख सकते हैं ये सारी जैसे ऐप डाउनलोड्स हैं, यहाँ पर सेलेक्ट करिए और अलाउ ऑलवेज कर दीजिए यहाँ पर इसको, और बैक आ जाइए। और दिखाता हूँ आपको, ये कुछ सेटिंग्स देखने को मिल रही हैं। और जैसे ऐप डाउनलोड है ये आपका बंद होगा तो इसको भी अनेबल कर दीजिए, इसको भी आपको ऑन कर देना है। आ, कुछ इस तरह से आप इन सेटिंग्स को ऑन कर सकते हैं।
देन उसके बाद आपको बैक आ जाना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, फाइनली सेटिंग बता रहा हूँ। अगर ये सब करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ पर अपने एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना है। इससे आपके नेटवर्क्स जो भी होंगे वो रिमूव हो जाएंगे, हट जाएंगे, चले जाएंगे। देन उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पावर बटन दबाना होगा और यहाँ से अपने मोबाइल को एक बार ऑफ़ कर लेना है, टर्न ऑफ कर लेना है। और यहाँ से टर्न ऑफ करने के बाद फिर आपको अपने मोबाइल को ऑन करना है और आप देखेंगे ईज़िली आप जो है किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे अपने iphone के अंदर। यही काम आपको करना होगा। सो गाइस, बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.